Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, इस वीडियो में आप लोगों से बात करने आया हूं xen crypto के बारे में। xen crypto ने recently X Zen turbo dot I O नाम की एक वेबसाइट लॉन्च की है, जहां पर आपको xen के बारे में सारी डिटेल मिल जाएगी। इस पर्टिकुलर वेबसाइट को आज हम लोग पूरा स्टडी करने वाले हैं और स्टडी करने के बाद हम एग्जैक्टली एनालाइज कर पाएंगे कि xen crypto क्या पोटेंशियल वाला प्रोजेक्ट है। और ट्विटर पर इस टाइम पर जो लगातार xen crypto से रिलेटेड वीडियोस, xen crypto से रिलेटेड कंटेंट हम लोगों को दिख रहा है, इससे xen का कितना बड़ा पोटेंशियल प्रूव किया जा सकता है। बहुत सारे ट्विटर प्रोफाइलर की तरफ से, xen कम्युनिटी मेंबर्स की तरफ से बार बार ये अंदेशा कि xen जो है आने वाले टाइम में crypto का एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट बनने वाला है। And why they are saying, इससे रिलेटेड कुछ हम लोग डेटा भी आज शेयर करने वाले हैं। रिसेंटली अगर आप लोगों ने मेरे साथ ट्विटर पर अभी तक नहीं कनेक्ट किया तो please connect with me on Twitter, ताकि आप लोगों को xen या बाकी जितने भी अपडेट्स हैं जिनके हम लोग वेट कर रहे हैं उसके बारे में लेटेस्ट ट्वीट्स जो हैं उसकी नॉलेज मिलती रहे। तो चलिए अब बात करते हैं Zen turbo dot I O official website के बारे में, जहां पर देखिए every minute every time Zen की टोटल सप्लाई कितनी मिंटिंग से इंक्रीज हो रही है उसका पूरा डेटा, लिक्विड सप्लाई का पूरा डेटा, और उसमें से कितने स्टेकिंग लगते जा रही है, क्योंकि जिन लोगों ने मान लीजिए 50 दिन के लिए xen को मिंट किया, अब उनका मिंटिंग पूरी हो गई और उन्होंने स्टेकिंग में लगा दिया, तो वहां यहां पर आपको पूरा स्टेक डेटा भी xen का दिख रहा है, क्योंकि स्टेकिंग का आप लोग जानते हैं एक बेनिफिट होता है कि स्टेक करने से आपको एनुअली बेनिफिट मिलता रहता है। ओके, और यहां पर देखिए ये है सबसे इंपॉर्टेंट फीचर जो है Zen total gas used since genesis. Genesis means जहां से पहला ब्लॉक स्टार्ट हुआ, पहली मिंटिंग स्टार्ट हुई, जब इसका ऑल टाइम हाई 300 रुपीस तक पहुंच गया था। तो टोटल गैस फी अगर हम देखें इथेरियम के टर्म में तो उसकी भी वैल्यू आपके सामने आ रही है। तो एक तो ये हो गया टोटल सप्लाई कितनी है, लिक्विड सप्लाई कितनी है, उसमें टोटल स्टेकिंग कितनी लग चुकी है और टोटल गैस भी अभी तक कितनी यूज कर चुका है। अब यहां पर आपको नीचे अगर हम आए, जिस चीज की हमें अभी बहुत दिन से इंतजार थी, हम लोग उस पर्टिकुलर चार्ट को भी देखते हैं। ये चार्ट भी ट्विटर पर काफी बार जो है वो शो किया जा रहा है। अब मैं भी आप लोगों को ये चार्ट ही दिखाना चाहता हूं। इस चार्ट से आपको समझ आएगा एग्जैक्टली xen का पोटेंशियल आने वाले टाइम में कैसे है। आप लोग जो ये ब्लू कलर का मार्क देख रहे हैं, ये है इसकी लिक्विडिटी। लिक्विडिटी टर्म मींस कि लिक्विड सप्लाई। ओके, ये लिक्विड सप्लाई आप देख रहे हैं, ये लिक्विडिटी सप्लाई, इसमें आप लोगों को ये जो तीन बॉक्स दिख रहे हैं, इसमें ये जो येलो है ये है टोटल स्टेकिंग का, मतलब 5.53% टोटल अभी तक xen की जितनी टोटल सप्लाई है, जिसमें लिक्विडिटी सप्लाई जितनी है उसका 5.53% जो है वो xen को स्टेक किया जा चुका है। और ये जो आप लोग ऑरेंज कलर देख रहे हैं 7.76% अभी तक xen जो है टोटल सप्लाई का वो बर्न हुआ है। ये जो डेटा है ये डेटा 200 बिलियन से ऊपर का निकल कर आ रहा है। तो एग्जैक्टली हमें बर्निंग का वेट था, लेकिन बर्निंग के साथ साथ xen में मिंटिंग भी हो रही है। तो बर्निंग जैसी हुई 160 बिलियन 200 बिलियन की जैसी बर्निंग हुई, बर्निंग के साथ साथ वॉलेट के अंदर मिंटिंग भी चल रही है। तो वो जो बर्निंग का डेटा था जिससे सप्लाई एकदम से रिड्यूस होनी थी, वो कहीं ना कहीं किसी हद तक पॉसिबल नहीं हो पाया। अब आपको ना इसका एक रीजन भी जानना है। इस टाइम पर अगर मैं टोटल सप्लाई की बात करूं, उस टोटल सप्लाई में से जो बर्निंग रेट है वो सिर्फ 7.76% है। हालांकि उम्मीद बहुत अच्छी थी, तो हमें xen का वो प्राइस भी नहीं दिख पाया और लगातार xen का प्राइस डाउन भी जाता जा रहा है 21 की सीरीज। अगर मैं लास्ट वन मंथ में इसका हाई देखूं तो 66 की सीरीज तक पहुंच गया था ट्रिपल जीरो में, लेकिन अब बैक होकर 21 आ चुका है, यानी कि लगभग 100% से ज़्यादा का लॉस, 100% से ज़्यादा वॉल्यूम वॉल्यूम जो है या वैल्यू जो है इसकी वो कम आ चुकी है। 100% बोल रहा हूं मैं, यानी कि अगर आपके पास 100 यूएसडीटी होंगे आपने इस टाइम पे किए होंगे तो वो अब 50 या 43, 45, 7 यूएसडीटी के आसपास रह गए होंगे। ओके, तो एग्जैक्टली जो हमें बर्न का इंपैक्ट देखना था वो इंपैक्ट नहीं आ पाया, लेकिन कहीं ना कहीं पर इस पोटेंशियल प्रोजेक्ट को देखकर और एनालाइज करके इसकी फ्यूचर वर्थ हम लोग बहुत अच्छे तरीके से निकाल पाएंगे। And yes, this is confirm, it is not like a meme cryptocurrency culture based project जहां पर आने वाले टाइम में आपको सप्लाई बर्डन दिखेगी या मतलब यूटिलिटी बर्डन दिखेंगे, क्योंकि स्टार्टिंग से ही ये प्रोजेक्ट एक बहुत बड़ी यूटिलिटी के साथ, मतलब minting of token with the genesis block with zero supply, और उसके बाद they have XENFT। और अब तो बात की जा रही है न्यू रिफ्लेक्शन टोकन के बारे में जो xen crypto को बर्न करने में और हेल्प करेगा, यानी कि एक तरफ मिंटिंग और एक तरफ बर्निंग। सबसे बड़ा जो मेजर इंपैक्ट है वो ये आएगा जब मिंटिंग से ज्यादा बर्निंग हो जाएगी। हालांकि आप यहां देखिए, यहां स्टेकिंग और बर्निंग का रेशो है, मिंटिंग कितनी हो रही है पर डे में, अब हम लोग उसका डेटा भी देखते हैं। ओके, तो ये यहां देखिए, ये है टुडेज मिंटिंग, ये आज का डेटा, मतलब जितने भी wallet day by day connect होते जा रहे हैं उसके अकॉर्डिंगली एवरी मिनट में ये साइट अपडेट होगी। आप लोग खुद भी जाकर चेक कर सकते हैं इजीली, यहां से आपको पूरा डेटा मिल जाएगा। ये है टुडेज मिंटिंग, मतलब कितनी मिंट हुई, और ये हर मिनट में अपग्रेड भी हो रहा है, क्योंकि अगर नंबर ऑफ वॉलेट कोई नया कनेक्ट होता है तो उससे वो मिंटिंग बढ़ती है, उससे सप्लाई बढ़ती है, तो वो पूरा डेटा आया। उसके बाद अभी तक टोटल मिंटिंग कितनी हो चुकी है, तो आप यहाँ टोटल मिंटिंग से यहां पर अगर टोटल सप्लाई को देखेंगे तो यहीं पर आपको गैप पता लग जाएगा, क्योंकि बाकी चीजें जो है वो 7% जो है वो इसकी बर्निंग रेट में जा चुका है। अब यहां पर अगर हम लोग एक फैक्टर और समझे, वो फैक्टर हमारा निकल कर आता है। आप ये देखिए मार्केट कैप के हिसाब से, नेटवर्क हैश पावर के हिसाब से लास्ट सेवन डेज में xen की इंप्रूवमेंट, बट प्राइसिंग के टर्म में इसकी इंप्रूवमेंट नहीं हो पाई, क्योंकि अभी भी प्रेजेंट जो वर्थ चल रही है बिल्कुल अपडेट प्रेजेंट वर्थ के अकॉर्डिंग ये टोटल सप्लाई का सिर्फ 7.76 बर्निंग रेट आया है। अब यहां पर मैं आपको एक ट्वीट भी दिखाता हूं जिस ट्वीट से आपको और कंफर्म होगा। ये देखिए 17 आवर पहले, जब मैं ये वीडियो अप्रोक्स 6 बजे के आसपास बैठ के बना रहा हूं और आप भी बस 10-12 मिनट में ये वीडियो लाइव देखने वाले हैं, तो 17 आवर्स पहले xen के फाउंडर जैक लेविन की तरफ से ट्वीट किया जाता है और इस ट्वीट में देखिए यहां इन्होंने बर्निंग कितनी लिखी है, 6.51%। और अगर मैं यहां देखूं बर्निंग अब 17 घंटे में कितनी हो चुकी है, 7.76%, यानी कि with in 17 hours approx 1% burning increase हुई है। ये इंक्रीज कैसे हो रही है? जितनी ज्यादा एनएफटीज मिंट हो रही है उतनी ज्यादा ये इंक्रीज हो रही है। अब बात आती है कि xen की जो एनएफटीज है वो मिंट हो रही है तो उससे सप्लाई कितनी बर्न हो रही है। तो ये एक्सी एनएफटी ऑप्शन आ गया। यहां पर आपको पूरा ट्रेडिंग वॉल्यूम, कितनी एनएफटी की कॉमन, ये देखिए एनएफटी क्वांटिटी हमारे सामने लिखी हुई है 3873। अब यहां पर जो लिस्टिंग हुई है वो है 347, यानी कि अभी जितनी एनएफटी की क्वांटिटी रखी गई है उसमें लिस्टिंग जो एनएफटीज है वो कम हुई है, क्योंकि बट ऑब्वियस गैस भी लग रही है, इथेरियम एज अ गैस भी लग रही है, क्योंकि इथेरियम मेन नेट पर मिंटिंग हुई है। तो डेफिनेटली अब जैसे जब मैं करने लगा था, आपने देखा होगा मैंने लाइव वीडियो में आपको करके दिखाया, उस टाइम पर मुझे लगा 300 400 डॉलर लग रहे हैं मिंट करने में, तो मैंने मिंटिंग को स्किप कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। तो ऐसे बहुत सारे लोग करेंगे, लेकिन जो लोग एग्जैक्टली जिनके पास, अ, अपने इथेरियम वॉलेट या इथेरियम नेटवर्क के अंदर ईटीएच रखे हैं, definitely they are going to mint. और उसी की वजह से आप यहाँ देखिए इस मिंटिंग में जो इनके एनएफटीज हैं उसका प्राइस भी देखिए। अब यहाँ पर हम देखें, अगर मैं यहाँ पर बाय का ऑप्शन में डालता हूँ तो बाय एंड ओपन सी। अब यहाँ पर ओपन सी पे ये देखिए मिंटिंग का पूरा प्रोफाइल खुल गया, 4 ईटीएच के मिंटिंग है अप्रोक्स 4800 डॉलर की। तो यानी कि अभी मिंटिंग एक तरीके से देखा जाए तो स्टार्ट हुई है एनएफटीज की, मतलब अभी उतनी मिंटिंग हुई नहीं है जितनी एक बिलीव था, क्योंकि अभी या एनएफटी क्वांटिटी आप देख सकते हैं 3873। और जिस हिसाब से मैंने आपको एपेक्स का ही दिखाया था, एपेक्स एनएफटी अगर आप यहां देखें, ये यहां नीचे हम आते हैं तो एपेक्स एनएफटी का ही जो मैंने ट्वीट आपको दिखाया था, तो वो एपेक्स एनएफटी ही जो 5 क्लास थी वही 10,000 थी, तो 10,000 वो थी। उसके बाद लिमिटेड एनएफटीज थी, उसके बाद कलेक्टर और नॉर्मल जो एनएफटीज थी वो तो अनलिमिटेड है, जितनी मर्जी करो, उसमें 8-7 क्लासेस बना रखी है, लिमिटेड में कोई क्लास नहीं है। तो आप ये देखिए अभी जिस हिसाब से एनएफटी मिंटिंग थी वो हुई ही नहीं है, क्योंकि बहुत कम लोग कर रहे होंगे बिकॉज उनको इथेरियम गैस फी भी देनी पड़ रही है। तो लोगों ने सोचा था, जैसे मुझे भी पर्सनली लगा था कि एनएफटी मिंट इजीली हो जाएगी अगर मेरे पास टोकन है तो, लेकिन नहीं, मिंट करने के लिए we have to pay the gas fee और वो एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। हालांकि उसके बावजूद भी कल देखें जनवरी 1 में तो xen जो टोरेंट एज एन एनएफटी वो इथेरियम गैस फी में नंबर 1 बन चुका है, यानी कि प्रोजेक्ट में पोटेंशियल आ चुका है। आज इथेरियम ब्लॉकचेन पर इथेरियम को as a gas fee burn करने का सबसे बड़ा जो टोरेंट प्रोटोकॉल है वो xen मार्केट में आज आ चुका है। देखिए ये जैक लेविन का ही ट्वीट है, Xen NFTs lead the Ethereum burn last 24 hour. ये फर्स्ट जेन का ट्वीट है, यानी कि 83 85 डेज के अंदर इस प्रोजेक्ट ने एक बहुत बड़ी ब्लॉकचेन में अपना लीडिंग टोकन बना लिया है, जेन टोरेंट। अब हमें क्या है कि जितनी ज्यादा एक्सी एनएफटीज मिंट होंगी उतनी सप्लाई बर्न होगी। अभी आप खुद सोचिए एक कितनी मैसिव बर्निंग का वेट था, ओके, यानी कि अभी तक ये पूरा डेटा और फ्रेमवर्क देखकर तो यही लग रहा है जो मैसिव बर्निंग का अपडेट था अभी वो बर्निंग हुई ही नहीं है, क्योंकि टोटल सप्लाई मैं मानता हूं मिंटिंग से बढ़ रही है डेली, लेकिन ओवरऑल अगर डैशबोर्ड को देखें तो अभी तक टोटल जो बर्निंग है वो सिर्फ सेवन परसेंट आई है। और हमारा वेट क्या था? हमारा वेट था बर्निंग होगी बहुत ज्यादा, लोग एनएफटीज को मिंट करेंगे और वहां से बर्निंग एकदम इंपैक्ट डालेगी, सप्लाई रिड्यूस हो जाएगी। आपके सामने डेटा है, अभी एनएफटीज जो है वो ज्यादा मिंट हुई नहीं है, तो ये एक सबसे बड़ा इंपैक्ट आया प्राइसिंग पर। अदरवाइज जैसा हम लोग सोच रहे थे बर्निंग से इंपैक्ट आता है, वो इंपैक्ट डेफिनेटली आना था, क्योंकि अभी तक ये देखिए 16,491 ईटीएच जो है वो एज अ गैस भी बर्न किए गए हैं। और जेन टुडे यहां देखिए ये आज का अभी तक का डेटा निकल कर आ रहा है 154, यानी कि धीरे धीरे वो मिंटिंग चल रही है, धीरे धीरे लोग इसको मिंट कर रहे हैं और वो क्वांटिटी जैसे जैसे बढ़ती जाएगी, जो क्वांटिटी अभी सिर्फ 3873 है और बर्निंग रेट अभी सिर्फ 7% है, तो जैसे जैसे वो बढ़ेगा बर्निंग रेट उसका बढ़ेगा, आपको प्राइस देखने को मिलेगा। लेकिन अचानक से आप देखेंगे प्राइस डंप क्यों आया, इसका एक ही रीजन है, वी आर एक्सपेक्टिंग बर्निंग होगी, प्राइस बढ़ेगा, वो हुआ नहीं, तो उसी का इंपैक्ट नेगेटिवली आज आप ट्रेडिंग वॉल्यूम पे देख रहे हैं 50% ट्रेडिंग जो है वो डाउन आ चुकी है एकदम से। प्रोजेक्ट एक तरीके से आ, उम्मीद जितनी बढ़ने की थी उतना लगभग घट गया, तो डबल वे में एक नेगेटिविटी आई और डबल वे में एकदम नेगेटिव एक्सप्लोजन हुआ और प्रोजेक्ट कहीं ना कहीं पर प्राइस की टर्म में एकदम क्रैश कर गया। ये तरीका है। अब यहां पर अगर मैं यहां पर लोगों के रिव्यू भी देखूं तो एक पर्सन का रिव्यू मुझे बहुत अच्छा लगा, ये है वो रिव्यू देखिए। The beginning of a Bitcoin was identical, mining coins and selling fast, and price dropped many times. How many people in 2010 predicted the selling was a huge mistake? Thousands of people regret that their decision to this day. Zen may be similar. The future is now. देखिए, मतलब इन्होंने समझाया कि 2010 में एग्जैक्टली ऐसा हुआ था, लोग माइनिंग कर रहे थे, डेफिनेटली उन्होंने सेटअप लगा रखा होगा और उन्होंने जब देखा कि यार हमने बिटकॉइन का सेटअप लगाया वो प्राइस नहीं आया, तो वो जितना मिलता है लोग उसी में सेल कर देते हैं, तो वो सेल हुआ। और वो सच में देखिए लोग आज रिग्रेट कर रहे होंगे, आज क्या आज से दो ढाई साल पहले से ही, क्योंकि बिटकॉइन, और वो भी छोड़ो 2018, छः सात सालों में बिटकॉइन का लेवल वो था जिसने माइन करके अगर वहाँ एक डॉलर में कभी सेल किया होगा या एक डॉलर से भी कम 2010 में, तो वो छः सात साल में किस लेवल तक पहुंच गया। और इनका कहना है कि अकॉर्डिंग जेन में भी सिमिलर, क्योंकि डेफिनेटली जेन भी वही कर रहा है। लेकिन यस, ये माइनिंग अप्रोच नहीं है, सिंपल मिंटिंग अप्रोच है जिसमें हर कोई आकर मिंट कर सकता है। एक तो सबसे बड़ा इंपैक्ट ये हुआ कि जैसे मैंने ये प्रोजेक्ट देखा, मैंने आपके साथ शेयर किया, सब लोगों ने मिंटिंग स्टार्ट की, तो अचानक से एकदम मैसिव सप्लाई हो गई।
ठीक है, अब वो सप्लाई रिड्यूस करने के लिए वी नीड बर्न, बर्न करने के लिए स्टेप लेकर आए, लेकिन how many people are going to mint, ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो जैसे जैसे XENFTs की मिंटिंग ज्यादा से ज्यादा होगी, गैस भी ज्यादा से ज्यादा लगेगी, बर्निंग उतनी ही ज्यादा होगी, और जितनी ज्यादा बर्निंग उतना ज्यादा हमें कभी ना कभी आने वाले टाइम में जल्दी ही इसका प्राइस देखने को मिलेगा। लेकिन एक मैं आपको चीज क्लियर करना चाहता हूं, xen crypto फाउंडेशन की तरफ से जो इनकी मतलब ऑर्गेनाइजेशन है फेयर crypto फाउंडेशन, ये प्राइस पर बिल्कुल इंपैक्ट ही नहीं रखते। मतलब they are basically building their ecosystem, building the utilities. अब इन्होंने XENFT इतना बड़ा यूटिलिटी बना दी, और अकॉर्डिंग टू देयर फाउंडर अब ये एक नए रिफ्लेक्शन टोकन की बातें कर रहे हैं which will help Zen to burn, मतलब xen को बर्न करने के लिए एक नया रिफ्लेक्शन टोकन भी आने वाला है। सो कहीं ना कहीं पर इसका पोटेंशियल बहुत ज्यादा है। प्राइसिंग के टर्म में भी कहीं ना कहीं पर ये प्रोजेक्ट हमें आने वाले टाइम में कुछ ना कुछ बेनिफिट जरूर निकाल कर देगा, ये भी कंफर्म है, कोई नो डाउट। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अभी हमें इस प्रोजेक्ट को और ज्यादा डीपली समझना चाहिए, और ज्यादा इसमें, अ, मतलब जाना चाहिए, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि ये जित, आ, जितने भी आप लोग मेरे, अ, वीडियोस देख रहे हो, 60,000 के आसपास जो इस टाइम पर सब्सक्राइबर है Crypto Marg में, इनमें से कोई भी एक ऐसा सब्सक्राइबर हो जिसने 2009 अर्ली स्टेज में बिटकॉइन को कभी माइन या बिटकॉइन का कभी स्ट्रक्चर देखा हो, तो हमारे लिए एक बिल्कुल एक अच्छी चीज़ है, सीखने वाली चीज़ है। और अगर हम इस प्रोजेक्ट को प्रॉपर अंडरस्टैंड करते हैं, जैसे मैं कोशिश कर रहा हूँ कि किसी भी तरीके से मेरा कंटेंट एक बार इस कम्युनिटी तक पहुंचे एंड, अ, कुछ ना कुछ इनके साथ टाई अप हो या कुछ मैं इनके साथ मिलकर कुछ वीडियो कर सकूं, कंटेंट कर सकूं और अपने क्वेश्चंस पूछ सकूं कि एग्जैक्टली क्या है। लेकिन जितना समझ आ पा रहा है इस प्रोजेक्ट के बारे में वो मैं आपके साथ डेफिनेटली एक एक स्टेप बाय स्टेप वीडियो करके शेयर भी कर रहा हूं। So this is all about Zen today, but please keep it in mind you are in the highly volatile market. So if you want to buy, if you want to start, if you want to trade in crypto, please do your own research first. Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.